गुड मॉर्निंग आज इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे standard cell potential. Standard cell potential क्या होता है? तो जैसे मैंने आपको अपने पहले वीडियो में बताया कि किस तरह ये जिंक जो होता है कॉपर से ज़्यादा ऑक्सीडेशन करना पसंद करता है और जिंक और कॉपर को अगर सामने लाकर रख दिया जाए तो मजबूरी में जिंक अपना इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और कॉपर उसको क्या करेगा, गेन करेगा। पर क्या होता है जब मैं दोनों मेटल को फ्री छोड़ दूँ, फ्री छोड़ दूँ इन द सेंस मतलब इन दोनों को किसी भी सर्किट से ज्वाइन ना करूँ, जिंक अपन जिंक जो जेडन है वो अपने ही सोल्यूशन में रह जाए और कॉपर जो है वो अपने ही सोल्यूशन में रह जाए, मतलब इन दोनों का कोई कनेक्शन ना हो, इन दोनों रॉड को क्या कर दूँ, फ्री छोड़ दूँ। तो उस केस में क्या होगा कि ये जो जेड एन है ये दो इलेक्ट्रॉन लूज करके सोल्यूशन में आएगा जेड एन टू प्लस बन के, और ये जो सोल्यूशन का जेड एन टू प्लस है ये क्या करेगा, इस मेटल पे जाके क्या हो जाएगा, चिपकता जाएगा। ठीक है, तो जब जेड एन दो इलेक्ट्रॉन लूज करके, जेड एन जब दो इलेक्ट्रॉन लूज करके बाहर आ रहा है, मतलब ये जो जेड एन है ये जब दो इलेक्ट्रॉन लूज करके सोल्यूशन में आता है, ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डी इलेक्ट्रोनेशन। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डी इलेक्ट्रोनेशन। ठीक है, और जब ये जो सोल्यूशन का जिंक है ये क्या हो रहा है, ये धीरे धीरे सरफेस पे जाके चिपक रहा है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोनेशन। दो इलेक्ट्रॉन लेके ये सरफेस पे क्या हो रहा है, चिपक रहा है, तो इसको हम बोलेंगे इलेक्ट्रोनेशन। अगर इन दोनों रिएक्शन को देखो तो ये क्या है, ये एक दूसरे के अपोजिट आ रहे हैं, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। इन दोनों रिएक्शन को, इन दोनों रिएक्शन को देखा जाए तो ये एक दूसरे के अपोजिट आ रहे हैं, तो इनको हम ऐसे भी लिख सकते हैं जेड एन, यहाँ पे हमने लिखा डी इलेक्ट्रोनेशन और यहाँ पे हमने लिखा इलेक्ट्रोनेशन, इलेक्ट्रोनेशन। तो ये क्या हो जाएगा, Z N two plus plus two electron. इस तरह देखा जाए तो ये क्या है, ये टू वे प्रोसेस है। एक सोल्यूशन में जेड एन बन के बाहर आ रहा है और दूसरा सोल्यूशन से जेड एन, दूसरा सोल्यूशन में दूसरा रॉड से क्या कर रहा है, नेगेटिव चार्ज लेके रॉड पे चिपक रहा है। ठीक है, तो इस तरह इसमें क्या है, एक इक्विलिब्रियम स्टेट आ रहा है। ये equilibrium state right hand side shift होगा कि लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट होगा?
तो अगर हम Z N S O four के केस में देखें तो ये जो इक्विलिब्रियम है बेटा, ये राइट हैंड साइड शिफ्ट होगा। तो जो अगर ये राइट हैंड साइड शिफ्ट हो रहा है तो ये ऑक्सीडेशन को ज़्यादा फेवर कर रहा है। कुछ ऐसा ही प्रोसेस कॉपर के केस में भी है। कॉपर क्या कर रहा है, अपने दो इलेक्ट्रॉन लूज करके बाहर आ रहा है कॉपर टू प्लस के में, के फॉर्म में, और सोल्यूशन का जो कॉपर है ये क्या कर रहा है, इसके सरफेस पे जाके चिपक रहा है। ठीक है, जब ये बाहर आ रहा है तो इसको डी इलेक्ट्रोनेशन, और ये जब अंदर जा रहा है तो इसको क्या बोलेंगे हम, इलेक्ट्रोनेशन। अब देखना ये है कि तो कॉपर का भी हम कैसे लिख सकते हैं, कॉपर, ठीक है, इसको लिख सकते हैं copper two plus plus two electron. लेकिन कॉपर क्या कर रहा है, कॉपर का अगर हम इक्विलिब्रियम स्टेट देखें, यहाँ भी एक इक्विलिब्रियम स्टेट आ रही है, जब हम इसका इक्विलिब्रियम स्टेट देखेंगे तो कॉपर जो होता है वो बैकवर्ड रिएक्शन को ज़्यादा फेवर करता है। किस रिएक्शन को, बैकवर्ड रिएक्शन को। तो ये रिडक्शन रिएक्शन को ज़्यादा फेवर करेगा। अगर जेड एन यहाँ इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और बाहर आएगा, और अगर Z N two plus electron को लेकर डिपॉजिट हो रहा है तो, तो सेम यही चीज़ कॉपर के साथ भी हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे अभी मैंने आपको बताया इसका जो इक्विलिब्रियम है ये क्या है, राइट हैंड साइड शिफ्ट हो रहा है, राइट हैंड साइड और राइट हैंड साइड शिफ्ट हो रहा है, तो ये ऑक्सीडेशन को फेवर कर रहा है। ठीक है, और इसका इक्विलिब्रियम ये डी इलेक्ट्रोनेशन, ठीक है, और ये क्या है आपका इलेक्ट्रोनेशन, और इसका इक्विलिब्रियम क्या हो रहा है, लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट हो रहा है। ठीक है, तो ये रिडक्शन को ज़्यादा फेवर करेगा। अब आइए बात करते हैं E M F. E M F क्या होता है, E M F, E M F होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। जब जेड एन अपने दो इलेक्ट्रॉन को रॉड पे, रॉड पे छोड़कर सोल्यूशन में चला जाता है तो जो इलेक्ट्रॉन रॉड पे जनरेट हो रहे हैं, जो इलेक्ट्रॉन रॉड पे डेवलप हो रहे हैं, that is got some amount of energy. This energy is called electromotive force. Okay, अब आइए बात करते हैं, मान लो हमने यहाँ पे दो रॉड लिया है जो दोनों ही क्या कर रहे हैं, ऑक्सीडेशन शो कर रहे हैं। मान लो हमने एक सोल्यूशन लिया और उसमें हमने जिंक की रॉड डाली जिंक सल्फेट के सोल्यूशन में, और लिथियम क्लोराइड का एक सोल्यूशन लिया और इसमें लिथियम की रॉड डाली। ठीक है, अब यहाँ हमें ये देखना है कि इसमें जिंक ज़्यादा ऑक्सीडेशन शो करेगा कि लिथियम ज़्यादा ऑक्सीडेशन शो करेगा। तो अगर कंपेयर करें जिंक और लिथियम में कौन सबसे ज़्यादा फॉरवर्ड रिएक्शन देगा, मतलब किस रॉड पे सबसे ज़्यादा नेगेटिव चार्ज डेवलप होगा। एक चीज़ का और ध्यान रखना है, क्योंकि जिंक जो है एक बार में कितने इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा है, टू इलेक्ट्रॉन, जबकि लिथियम एक बार में एक ही इलेक्ट्रॉन को छोड़ रहा है। लेकिन अगर अगर जिंक इलेक्ट्रॉन लूज करके बाहर आ रहा है तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज और किनारे किनारे क्योंकि दूसरा सोल्यूशन का जिंक आके चिपक रहा है तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो रहा है। सेम यही चीज़ लिथियम के साथ भी है, ठीक है। और अंदर क्या हो रहा है, नेगेटिव चार्ज जनरेट हो रहा है, ठीक है। इसमें भी चार, ये जो लिथियम, ये जिंक है और ये लिथियम है, तो लिथियम क्या होता है, मोर ऑक्स, मोर ऑक्सीडेशन, लिथियम का ऑक्सीडेशन अगर जिंक से कंपेयर किया जाए तो ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये लिथियम जो होता है मोर ऑक्सीडेशन शो करता है और मोर ऑक्सीडेशन की वजह से इस पर चार्ज जो होता है वो ज़्यादा डेवलप होगा, ठीक है। इसमें भी चार्ज सेपरेशन होता है लेकिन उतना नहीं होता जितना लिथियम में होता है। लिथियम में चार्ज सेपरेशन होगा, जितना ज़्यादा चार्ज सेपरेशन होगा उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन की एनर्जी होगी, जितना ज़्यादा एनर्जी होगी उतना ही ज़्यादा ईएमएफ वहाँ पे डेवलप हो जाएगा। तो यहाँ पर एक बात समझ में आई कि ऑक्सीडेशन जो होता है वो मेटल टू मेटल वेरी करता है। जैसे इसका ऑक्सीडेशन ज़्यादा हो रहा था और इसका ऑक्सीडेशन कम हो रहा था, तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीडेशन कौन दिखाता है या सबसे ज़्यादा रिडक्शन कौन दिखाता है, अगर हम उसकी एक सीरीज़ बनाएँ तो उस सीरीज़ को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़। और अगर यहाँ ऑक्सीडेशन हुआ है तो जो पोटेंशियल डेवलप होगा, मान लो यहाँ पे ऑक्सीडेशन हुआ है, अगर यहाँ पे ऑक्सीडेशन हुआ है तो जो पोटेंशियल डेवलप होगा उसको हम बोलेंगे ऑक्सीडेशन, इसको हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे इसको हम, ऑक्सीडेशन potential, और इसको हम बोलेंगे reduction, reduction potential, potential, okay. और अगर हम, अच्छा, जो ऑक्सीडेशन potential होता है उसको हम ई ऑक्स से डिनोट करते हैं और जो रिडक्शन potential होता है इसको हम ई रेड रिडॉक्स से डिनोट करते हैं, ठीक है। और अगर हमें यह, यह चेक करना है कि किसका ऑक्सीडेशन potential ज़्यादा है और किसका ऑक्सीडेशन potential कम है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे थे ना, ये लिथियम और जिंक दोनों ही क्या कर रहे थे, दोनों ही दोनों ही ऑक्सीडेशन potential शो कर रहे थे, लेकिन इसमें से लिथियम या जिंक किसका ज़्यादा है तो उसको चेक करने के लिए हमें दोनों को सेम कंडीशन पे लाना पड़ेगा। सेम कंडीशन का मतलब कि जैसे आपका Z N S O four है, इसका भी कंसंट्रेशन वन मोलार कर दिया जाए, वन मोलार और जो आपका लिथियम क्लोराइड का सोल्यूशन है, ये वाला लिथियम वाला, ठीक है, यहाँ पर बताया तो था मैंने लिथियम क्लोराइड हाँ लिथियम क्लोराइड का सोल्यूशन है, इसका भी कंसंट्रेशन कर क्या कर दिया जाए, वन मोलार। दोनों का जो टेम्परेचर है वो कितना कर दिया जाए, ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, और जो दोनों का प्रेशर है वो कितना कर दिया जाए, वन एटमॉस्फेयर। अब दोनों को हमने क्या कर दिया, सेम कंडीशन पे रख दिया, ठीक है। तो इन कंडीशन पे जब भी आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल या रिडक्शन पोटेंशियल कंपेयर करोगे तो उसी को बोलते हैं स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल या फिर स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, ठीक है, वन मोलार इन कंडीशन पे, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को हम ई ऑक्स से कर रहे थे, तो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल को हम ई not aux, ठीक। ऐसे रिडक्शन पोटेंशियल को हम ई रेड कर रहे थे, तो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल को ई not red बोलेंगे, ठीक है। इस तो ये होता है आपका, इसी को बोलते हैं स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, और इसको हम बोलते हैं reduction, sorry standard reduction potential. तो आज इस लेक्चर में हमने क्या क्या जाना, आज इस लेक्चर में हमने देखा किसका ऑक्सीडेशन, कौन ऑक्सीडेशन रिएक्शन को फेवर कर रहा है, कौन रिडक्शन रिएक्शन को फेवर कर रहा है। फिर हमने दो मेटल लिया और दोनों मेटल को कंपेयर किया, तो हमने देखा कि अगर दो मेटल हैं और दोनों ही ऑक्सीडेशन शो कर रहे हैं तो कैसे हम चेक करेंगे किसमें ज़्यादा ऑक्सीडेशन हो रहा है, किसमें कम हो रहा है। तो उसको चेक करने के लिए हमें दोनों को क्या करना होगा, सेम कंडीशन पे लाना होगा, और सेम कंडीशन पे लाके अगर हम उसका ऑक्सीडेशन या रिडक्शन पोटेंशियल चेक करेंगे तो उसी को हम स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल या स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल बोलते हैं। इस लेक्चर में हमने जाना इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या होता है, जो पोटेंशियल के कारण जो रॉड पे चार्ज डेवलप हो रहे हैं उस चार्ज की वजह से उसमें क्या हो रहा है, एक एनर्जी डेवलप हो रही है, उसी उ, उसी एनर्जी को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। Thank you.